बात उस वक्त की है जब झारखंड अविभाजित बिहार हुआ करता था। उस वक्त एक नए नेता उभरे जिनका नाम था शिबू सोरेन, जो हर वक्त बिहार से अलग एक झारखंड नाम के राज्य बनाने की मांग करते थे। ये मांग पूरी हुई सन दो हज़ार में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में। उस वक्त बीजेपी ने झारखंड की कमान बाबूलाल मरांडी को सौंपी और पहले मुख्यमंत्री के तौर पर बाबूलाल मरांडी को झारखंड में जिम्मेदारी सौंपी। शिबू सोरेन की लड़ाई खत्म नहीं हुई। शिबू सोरेन हमेशा झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी आज की जे एम एम को लेकर संघर्ष करते रहे। शिबू सोरेन के तीन बेटे हुए। पहले और बड़े बेटे का नाम दुर्गा सोरेन, दूसरे बेटे का नाम हेमंत सोरेन और तीसरे बेटे का नाम बसंत सोरेन। दुर्गा सोरेन की एक हादसे में मौत हो गई। उसके बाद पूरे राजनीतिक और साथ ही साथ परिवार की जिम्मेदारी हेमंत सोरेन के कंधों पर आ गई। हेमंत सोरेन ने सबसे पहले राजनीति की शुरुआत अपने छात्र जीवन से एक छात्र राजनेता के तौर पर की थी। उसके बाद परिवार में और साथ ही साथ राजनीतिक परिस्थितियां कुछ ऐसी हुई कि सन दो हज़ार नौ में हेमंत सोरेन ने राज्यसभा की सदस्यता ग्रहण की और उसके बाद झारखंड का प्रतिनिधित्व किया। ये सदस्यता कुछ ही दिनों तक चल पाई और उसके बाद हेमंत सोरेन ने झारखंड में ही दुमका से विधानसभा के चुनाव लड़े। राज्य में विधानसभा चुनाव हुए और हेमंत सोरेन ने उसमें जीत दर्ज की और उसके बाद सबसे पहली और बड़ी जिम्मेदारी के तौर पर हेमंत सोरेन को उप मुख्यमंत्री का पद मिला। लेकिन ये पद ज्यादा दिनों तक चल नहीं पाया क्योंकि गठबंधन की सरकार थी और हेमंत सोरेन को जल्दी ही ये पद छोड़ना पड़ा या यूं कहें कि गंवाना पड़ा। हेमंत सोरेन लगातार चुनाव लड़ते रहे। उसके साथ ही साथ उनके परिवार के किसी भी अन्य सदस्य ने चुनाव नहीं लड़ा। हेमंत सोरेन ने एक बार फिर से सन दो हज़ार तेरह में मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। गठबंधन यहाँ भी था और उसके बाद ये भी सरकार कुछ महीनों तक ही चल पाई। सन दो हज़ार चौदह में हेमंत सोरेन को करारी हार मिली। बीजेपी ने सत्ता पर कब्जा जमाया और पिछले पांच सालों तक लगातार शासन किया। एक बार फिर से दो हज़ार उन्नीस में हेमंत सोरेन ने कांग्रेस और आर जे डी के साथ गठबंधन किया। गठबंधन का फॉर्मूला ऐसा था कि हेमंत सोरेन के साथ साथ कांग्रेस ने भी भारी जीत दर्ज की और आज का दिन है कि हेमंत सोरेन एक बार फिर से झारखंड के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ग्रहण करने वाले हैं। झारखंड की राजनीति की बात करें तो यहाँ पर कभी भी इतिहास रहा है कि एक स्थिर सरकार नहीं चली है। सन दो हज़ार चौदह को छोड़ दें तो इससे पहले किसी भी सरकार ने पांच साल का कार्यकाल पूरा नहीं किया है। हेमंत सोरेन एक बार फिर से गठबंधन के साथ सरकार बना रहे हैं। सवाल और कयास ये भी है कि शायद आने वाले दिनों में इस सरकार पर भी नजर लग जाए और इसीलिए सबसे ज्यादा नजरें सबकी टिकी हुई हैं हेमंत सोरेन पर कि आखिर वो आने वाले दिनों में किस तरीके से नेतृत्व करते हैं और आने वाले दिनों में झारखंड को कौन सी नई ऊंचाइयां देते हैं। हेमंत सोरेन के बारे में कहा जाता है कि हेमंत सोरेन बेहद ही सरल स्वभाव के व्यक्ति हैं।
मुख्यमंत्री लेकाते आजा कमी कोई कमी केदा।
कई बार लोगों की मदद के लिए अपने काम छोड़कर और यहां तक कि अपनी जरूरतों को भी पीछे छोड़कर सामने आ जाते हैं।
उन गोमके सानाम खोन अडी उमेर रे
एक ऐसी ही घटना के बारे में उनके दोस्त विनोद पांडे ने बताया कि एक बार ये लोग कहीं जा रहे थे और रास्ते में एक व्यक्ति का एक्सीडेंट हुआ था।
कमिया लेकाते से मुख्यमंत्री लेकाते सारहाव को चाल आदेया।
हेमंत सोरेन बेहद जरूरी काम से निकले थे, बावजूद इसके इन्होंने अपनी पूरी गाड़ियां रोकी और अपनी ही गाड़ी से उस व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाया।
मनन मंत्री दो
इतना ही नहीं, हेमंत सोरेन खुद दूसरी गाड़ी से अस्पताल जाकर उसका हालचाल लिया।
मनन मंत्री दो आजा कमी होराते पचास प्रतिशत सरकारी नौकरी करे तिरला को जायगा एम रिया कथाई गोटा किया।
ये सिर्फ एक उदाहरण मात्र है। हेमंत सोरेन के बारे में कहा जाता है कि वो जिन लोगों से जुड़े हुए हैं उनके साथ कभी भी व्यवहार उनका बदलता नहीं है, चाहे वो मुख्यमंत्री के पद की शपथ ले रहे हों इस दौरान की बात हो या फिर जब वो संघर्ष कर रहे थे उन दिनों की बात हो, उनके स्वभाव में किसी भी तरीके का बदलाव आज तक नहीं हुआ है।
गमके दो सरीगे अड़ी दुलड़नी आ गुणवनी कान गयाय।
हेमंत सोरेन ने बी I T Mesra से इंजीनियरिंग की पढ़ाई शुरू की थी, लेकिन पारिवारिक कारणों की वजह से ये पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई।
ओना खातिर ते दो हज़ार उन्नीस सेरमा रे हों
उनके करीबी बताते हैं कि हेमंत सोरेन को आज भी इस बात का मलाल है कि उनकी पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई है।
विधानसभा चुनाव रे मनन गमके दो दुमका और बरहेट।
A B P news आपको रखे आगे।